जय हिंद दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं राजस्थान REET 2022 online form के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है, तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों यहां पर अभी जो वेबसाइट देख पा रही है हमारी ऑफिशियल वेबसाइट jobsgyan.in है, इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही आप लिंक ओपन करेंगे तो आपके सामने इस नोटिफिकेशन की जानकारी आ जाएगी, जहाँ पर आपको जानने को मिलेगा कि आपके यहाँ पर छियालीस हज़ार पाँच सौ वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें कि कैंडिडेट ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। आप यहाँ पर एप्लीकेशन फीस चेक कर सकते हैं कि सिंगल पेपर के लिए कितनी है और दोनों पेपर अप्लाई करने के लिए कितनी है। आप लोग इस फॉर्म को 18 मई 2022 तक भर पाएंगे। आप यहाँ पर यह भी चेक कर सकते हैं कि आपकी कौन से लेवल के लिए कितनी वैकेंसी निकाली गई है। साथ ही आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सभी डिटेल्ड में जानकारी दी गई है कि कौन से लेवल पर क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और क्या-क्या विकल्प है आपके पास इन क्वालिफिकेशन में लेवल फर्स्ट और लेवल टू पर अप्लाई करने के लिए। तो ये सब जानकारी आपको चेक करनी है। चेक करने के बाद में आपको यहाँ पर नीचे आना है और apply online लिंक कोई भी ओपन कर लेना है। अब गाइज मैं आपको बताना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है और अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आया है daily scholarship test for UPSC CSE category, जहां पर दोस्तों जो भी आपका करंट सब्सक्रिप्शन प्लान है उसके ऊपर आप फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप जीत सकते हैं, अपने आप को टेस्ट कर सकते हैं और अपने आप को लीडर बोर्ड के अंदर डेली रैंक कर सकते हैं। इसी के साथ आप यहां पर ये चेक कर लीजिए कि कैसे आप इस डेली स्कॉलरशिप टेस्ट के अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, उसके आपको यहां पर स्टेप्स दिए गए हैं। अब यहां पर दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Unacademy all India prelim mock test कर रहा है चौबीस अप्रैल दो हज़ार बाईस को और ये दिल्ली के अंदर है और ऑफलाइन आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें ज्वाइन होने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप उस इनरोल लिंक को यूज कीजिए और मेरे कोड AMZAD10 का इस्तेमाल करना बिल्कुल भी मत भूलें। इसके अलावा Unacademy daily T twenty current affair test series भी प्रशांत धवन सर के द्वारा की जाती है, जो कि मंडे फ्राइडे एट 7:30 PM होती है। इसके अंदर भी, अ, बीस क्वेश्चन होते हैं, तीस मिनट आपको मिलते हैं। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के अंदर ही रहती है। यहाँ पर भी आप लोग गिफ्ट कार्ड जीत सकते हैं, जिसमें कि रैंक फर्स्ट पर एक हज़ार रुपये का गिफ्ट कार्ड मिलेगा, रैंक टू पर पाँच सौ और जिनकी रैंक तीन से दस के बीच में होगी इसमें दो सौ पचास रुपये का आपको रिवार्ड मिलेगा। इसमें भी आप ज्वाइन हो जाइए। एंड इसके अलावा Unacademy Pathfinder current affairs April बाईस free test series UPSC CSE category के लिए, ये आपकी एवरी संडे पाँच पीएम होती है, इंग्लिश एंड हिंदी दोनों लैंग्वेज के अंदर, जिसके अंदर पच्चीस एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं और उसके लिए आपको तीस मिनट का समय मिलता है। तो इसका ज्वाइन लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाइए जल्दी से जाइए और जो आपका आईएएस बनने का सपना है उसको अनअकैडमी के साथ में पूरा कर लीजिए। जाइए जल्दी ज्वाइन हो जाइए। apply online के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों जनरेट चालान फॉर एग्जाम्पशन फी, पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस आएंगे। आप यहाँ पर REET 2022 का सैंपल फॉर्म देख सकते हैं। इस सैंपल फॉर्म के अंदर आपको यहाँ पर जानकारी दी गई होगी कैसे आपको इस फॉर्म को भरना है और क्या फीस किस कैटेगरी को यहाँ पर पे करनी होगी, यानी कि किस लेवल को क्या फीस देनी होगी। तो बेसिकली बात करते हैं कि कैसे आपको ये फॉर्म फिल करना है। यहाँ पर है form for level first, form for level two, form for level both, यानी कि आप लेवल फर्स्ट अगर लेवल टू दोनों पर अप्लाई करना चाहते तो यहाँ पर क्लिक करेंगे, एक लेवल पर अप्लाई करना चाहते तो यहाँ पर और सेकंड पर यहाँ पर। तो आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना कि आपको कितने लेवल पर अप्लाई करना है। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर पहले वाले लेवल को सिलेक्ट करता हूँ तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरह से आएगा, आपको इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पर है एप्लीकेंट नेम, यानी कि आपको आपका नाम एंटर करना है। ये एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको आपके फादर का नेम एंटर करना है। फिर दोस्तों आता है मदर्स नेम, यानी कि आपकी माताजी का नाम, तो आपको आपकी माताजी का नाम एंटर करना है। फिर यहाँ पर आपकी जो भी डीओबी है वो आपको सिलेक्ट करनी होगी, पहले डे फिर मंथ और इसके बाद में जो भी आपका ईयर है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब आता है मोबाइल नंबर, यहाँ पर आपको आपका वैलिड मोबाइल नंबर एंटर करना है। इसको एंटर करने के बाद में यहाँ पर दोस्तों आपकी फीस का अमाउंट दिया है। फिर आता है पेमेंट मेथड, तो आप यहाँ पर क्लिक करके ऑनलाइन सेलेक्ट कर ले। सिलेक्ट करने के बाद सिलेक्ट बैंक ऑनलाइन, तो यहाँ पर एक बैंक का ऑप्शन है, हम इसको सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद इन सभी जानकारी को एक अच्छे से वेरीफाई करें और फिर सबमिट एंड पे इसके ऊपर क्लिक करें। अब यहाँ पर दोस्तों आपके सामने आपका चालान आ चुका है। ये आपका चालान नंबर है जो कि आपको नोट करना है। नोट करने के बाद में यहाँ पर आपको बोला है कि आप इसको प्रिंट भी कर लीजिएगा क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर आपको यहाँ पर पे फीस के ऊपर क्लिक करना है। मैं आपको पे फीस का जो प्रोसेस है वो तो बताऊंगा ही, पहले उसके आप ये जान लीजिए कि अगर आप लेवल टू पर अप्लाई कर रहे हो तो आपके सामने कैसे ऑप्शन आएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर फिल सॉरी जनरेट चालान फॉर एग्जामिनेशन फी इसके ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर लेवल टू सेलेक्ट करता हूँ। इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से ओके करता हूँ। फिर यहाँ पर ऑप्शन आता है new candidate REET 2022, old candidate REET 2021। अगर आप ऐसे हो तो आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट करेंगे, आपका reet 2021 का फ़ोन नंबर फॉर्म नंबर देंगे, यहाँ पर रोल नंबर देंगे, आपकी मदर्स का नेम देंगे और आपकी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आप न्यू कैंडिडेट है तो न्यू कैंडिडेट में आपको सेम जानकारी देनी है जैसे कि अभी आपने लेवल फर्स्ट के लिए जानकारी दी है। उसके बाद आपके सामने भी यहाँ पर इसी प्रकार से फीस को जमा करने का जो चालान है वो आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर पे फीस के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एप्लीकेशन फीस जो चुनी है वो नेट बैंकिंग के माध्यम से चुनी है और HDFC bank की चुनी है, यानी कि आप किसी भी नेट बैंकिंग या किसी भी कार्ड के माध्यम से फीस को जमा कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं फाइनल की तरफ बढ़ रहा हूँ। मैं यहाँ पर इसको एंटर कर देता हूँ। एंटर करने के बाद में यहाँ पर आप सबमिट के ऊपर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक करके यहाँ से हम ओके कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप अपनी एप्लीकेशन फ़ीस जमा कर देंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे फ़ीस स्टेटस पेड है और यहाँ पर आप पेमेंट स्टेटस में सक्सेस देख सकते हैं, यानी कि आपका यहाँ पर फीस जमा हो चुका है। आपको ये चालान नंबर नोट कर लेना जो कि काफ़ी आवश्यक है। वैसे तो आपको इस पूरी की पूरी को यहाँ पर प्रिंट करके प्रिंट कर लेना है या फिर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए क्योंकि ये जानकारी आपको बाद में बहुत काम आएगी। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको फिल एप्लीकेशन फॉर्म इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो चालान नंबर आपको मिला है वो यहाँ पर डालना है।
आपको यहाँ पर आपकी माताजी का नाम एंटर करना है। जो आपकी डीओबी अभी आपने सेलेक्ट की थी रजिस्ट्रेशन करते समय, वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। तो चलिए मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर इस तरह से जानकारी आ जाएगी कि आपका चालान नंबर वेरीफाई हो चुका है, अब आपको फॉर्म को फिल करना है। यहाँ पर आता है आपका जेंडर, तो जो भी आपका जेंडर है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसको सेलेक्ट करने के बाद जो भी आपका रिलीजन है वो रिलीजन आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। फिर दोस्तों जो भी आपका आधार नंबर है वो आधार नंबर आप यहाँ पर दे दीजिए। फिर आती है आपकी डीओबी, डीओबी पहले से फिलअप है। कास्ट कैटेगरी आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। अगर आप अन्य स्टेट से तब भी आप यहाँ पर जनरल ही सेलेक्ट करेंगे, और अगर आप राजस्थान से तो जो भी आपके राजस्थान की कास्ट कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। इसके बाद है फुल एड्रेस, यानी कि आपका प्रेजेंट एड्रेस। आपको प्रेजेंट एड्रेस में इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना है जो यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो जो भी आपका एड्रेस है वो एड्रेस आपको यहाँ पर एंटर करना है। पूरा एड्रेस आपको आपकी किसी भी एक आईडी के अकॉर्डिंग भर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर इस, इस एड्रेस को भर देते हैं। इसको भरने के बाद यहाँ पर आपको आपका पोस्ट ऑफिस स्टेट, जो भी बेसिकली आपका एड्रेस है उसके अकॉर्डिंग इसको देना होगा। स्टेट यहाँ से आप अपनी सेलेक्ट करेंगे, उस स्टेट के अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेनी है। फिर यहाँ पर आपको आपका पिन कोड एंटर कर देना है। नीचे आपको आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है। अगर आप कोई इस नंबर के अलावा दूसरा नंबर देना चाहते तो अल्टरनेट मोबाइल नंबर के अंदर दे दीजिए। Are you ex serviceman, अगर आप हो तो यस कीजिएगा, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप स्पेशली एबल्ड पर्सन हो तो आपको यहाँ पर इसका आंसर करना है, यस नो में आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर नो कर देता हूँ। नेशनलिटी आप यहाँ पर इंडियन सेलेक्ट करेंगे। फिर आपसे पूछे कि क्या आप राजस्थान की मूल निवासी है, यानी कि वहाँ के आप बोनाफाइड रेसिडेंट है। अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। अगर आप यस करते हो तो आपको बोनाफाइड स्टेट यहाँ पर राजस्थान सेलेक्ट कर लेनी है। बोनाफाइड डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। फिर आपको परीक्षा केंद्र जिला, यानी कि आप कौन से एग्जाम सेंटर को पहली प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। सेकंड प्रेफरेंस आपको किसको देनी है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर आता है लैंग्वेज फॉर मीडियम इंस्ट्रक्शंस, यानी कि जो शिक्षा के माध्यम के लिए इंस्ट्रक्शंस है वो आप कौन सी लैंग्वेज में रखना चाहते हैं। लैंग्वेज फर्स्ट यहाँ पर हम हिंदी सेलेक्ट कर लेते हैं और लैंग्वेज टू में हम यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेते हैं। ये आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकेंगे। फिर आती है एकेडमिक क्वालिफिकेशन, यानी कि शैक्षणिक योग्यता। तो पहले है सेकेंडरी, तो आप सेकेंडरी किस बोर्ड से की है, यानी कि टेंथ, तो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे बोर्ड देखने को मिल पा रहे हैं। अगर आपका बोर्ड इसमें नहीं है तो इसमें आपको यहाँ पर बेसिकली अदर का ऑप्शन नहीं है, यानी कि आपका बोर्ड इनके अंदर होना ही चाहिए। तो यहाँ पर जो भी आपका बोर्ड है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। ये सिलेक्ट करने के बाद बेसिकली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अदर का ऑप्शन है, माफ़ी चाहता हूँ। तो अगर आपका बोर्ड इसमें नहीं है आप यहाँ पर अदर सेलेक्ट कर लेंगे। अदर सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आप अपने बोर्ड का नाम एंटर कर देंगे। फिर आएगा पासिंग ईयर, कौन से साल के अंदर आपने पास किया वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे।
मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, तो यूपी बोर्ड में 600 थे, उसमें से आपको जो नंबर आए थे वो यहाँ पर आपको एंटर करना है, परसेंटेज आपकी आ जाएगी। सेम तरीके से आपको यहाँ पर बारहवीं की जानकारी भरनी है, तो आपने बारहवीं किस बोर्ड से की है उस बोर्ड का नाम आप यहाँ पर सेम तरीके से सिलेक्ट करेंगे। मैं यहाँ पर अदर ही सिलेक्ट करता हूँ और यूपी बोर्ड एंटर कर देता हूँ। फिर आते हैं पासिंग ईयर, आपको सेम तरीके से पासिंग ईयर देना है, जो नंबर आपको आए थे बारहवीं के अंदर वो आपको यहाँ पर एंटर करने हैं, कितने में से आए थे वो यहाँ पर डाल देना है। और ये डालने के बाद सॉरी यहाँ पर आपको जो पूर्णांक है पहले वो डालने में माफ़ी चाहता हूँ, और यहाँ पर जो नंबर आपको आए थे वो डाल देने हैं। फिर आती है ग्रेजुएशन, तो आपको यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करके ये सिलेक्ट करना है कि आपने इनमें से कौन सी यूनिवर्सिटी से आपकी ग्रेजुएशन की है। अगर इनमें है तो सिलेक्ट कर लीजिए, नहीं तो अदर के ऊपर क्लिक करके खुद से अपनी यूनिवर्सिटी का नाम यहाँ पर एंटर कर दीजिए। ये एंटर करने के बाद आता है पासिंग ईयर, कौन से साल के अंदर आपने पास कर ली थी वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। टोटल मार्क्स कितने थे वो यहाँ पर आपको डाल देना है। मैं एग्जांपल के रूप में आपको 500 नंबर डाल करके दिखा रहा हूँ, आप अपने नंबर के अकॉर्डिंग इनको यहाँ पर भर देंगे। फिर परसेंटेज आपकी आ जाएगी। फिर है पीजी, अगर आपने पीजी भी किया तो आप यहाँ पर आपके डिग्री कॉलेज या फिर जो यूनिवर्सिटी है उसको सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो अदर के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपनी यूनिवर्सिटी का नाम एंटर कर देंगे। फिर आपको यहाँ पर बताना कि आपने कौन से साल के अंदर पास कर ली थी। ये सिलेक्ट करने, ये एंटर करने के बाद आपको यहाँ पर सेम वे में आपके नंबर डालने हैं और नंबर डालने के बाद उसके उसमें से जो नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर डाल देने हैं। इन नंबर के ऊपर आप मत जाइएगा, ये मैं आपको एग्जाम्पल के रूप में दिखा रहा हूँ। और ये जो मैंने फीस भी जमा की है ये सिर्फ और सिर्फ आपको फॉर्म भरने को बताने को देकर ही की है, क्योंकि मैं ये फॉर्म अपने लिए पर्सनली नहीं भर रहा हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे आना है, नीचे आकर के आप देखेंगे प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन, यहाँ पर है आपका BSTC या फिर उसके बराबर की योग्यता। अगर आप ये कर रहे हैं तो तभी आप अपीयरिंग के ऊपर टिक करेंगे, अगर आपने कर लिया तो आप इसके ऊपर टिक नहीं करेंगे। फिर आता है कोर्स नेम, यहाँ पर आपको ये सभी कोर्स दिए जो कि आपके पास होने चाहिए। अगर आपने एलिजिबिलिटी चेक की है तो आपको मालूम होगा कि क्या क्वालिफिकेशन के माध्यम से आप इस पर एलिजिबल हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। जैसे कि मैंने यहाँ पर DLD 2 year select किया है। अब यहाँ पर बोर्ड यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट करेंगे, अगर इनमें है तो आप वो सेलेक्ट करें, नहीं तो अदर के ऊपर क्लिक करके जहाँ से भी आपने की है, जिस यूनिवर्सिटी से जो भी आपका इसका बोर्ड लगता है उस बोर्ड का नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। सेम तरीके से आप यहाँ पर आपका जो पासिंग ईयर है वो एंटर कर देंगे और फिर यहाँ पर आपके जो मैक्सिमम मार्क्स है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, उसमें से जो नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर आप एंटर कर देंगे। देन यहाँ पर आता है बॉडी आइडेंटिफाई आइडेंटिफ आइडेंटिटी मार्क, ये वो निशान है जो कि आपकी बॉडी के ऊपर परमानेंट होना चाहिए जिससे आपकी बॉडी की पहचान हो सके। और ये मार्क इसलिए लिया जाता है ताकि आपकी जगह पर कोई और बैठ करके एग्जाम न दे दे। ये मार्क वहाँ पर फिर आपका चेक किया जाता है कि हाँ आपने इस मार्क के बारे में लिखा था तो आपका ये मार्क यहाँ पर होना ही चाहिए। अब आता है फोटो सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट। यहाँ पर आपको बोला है कि आपका फोटो तीन महीने से पुराना नहीं होना चाहिए। हस्ताक्षर अपलोड करें सफ़ेद सादे कागज़ पर काले ब्लैक पॉइंट के साथ में। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है साइन को अपलोड करते समय। फोटो का साइज आपका 50 से 200 के बी के बीच में रहना चाहिए। तो आप चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें और जहां पर भी आपका फ़ोटो है वो आपको यहां पर सिलेक्ट करके अपलोड करना है। तो चलिए मैं आपको एक फ़ोटो यहां पर अपलोड करके रैंडमली दिखाता हूं। पिक्चर पर आता हूं, इस इमेज को सिलेक्ट करता हूं और यहां से ओपन करता हूं। ओपन करने के बाद आपका फ़ोटो यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपको आपका सिग्नेचर अपलोड करना है। चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें, जहां पर सिग्नेचर है उसको सिलेक्ट करके यहां पर ओपन कर दे। फिर आता है आपका आधार कार्ड। आधार कार्ड का साइज भी 50 से 100 के बी के बीच में रखा है। तो चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें और जहां पर आपकी आधार आईडी है वो आपको सिलेक्ट करनी है। तो जहां पर भी है वो सिलेक्ट कर लीजिए और उसको ओपन कर दीजिए। फिर आता है सेकेंडरी सर्टिफिकेट, यानी कि जो आपका सेकेंडरी का सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है। साइज 50 से 100 के बी के बीच में रखा है। इन सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद आपको सबमिट एंड सेव के ऊपर क्लिक करना है। अभी यहाँ पर दोस्तों आपने जितनी भी जानकारी इस फॉर्म के अंदर अभी तक भरी है इन सभी जानकारी का आपके सामने प्रीव्यू आ जाएगा। आपको सभी जानकारी को चेक करते हुए नीचे आना है। नीचे आकर के यहाँ पर आपको इसके ऊपर टिक करना है। टिक करने के बाद आपको सभी जानकारी चेक करनी है जैसे कि मैंने आपको कहा है, और यहाँ पर टिक करना है। अगर आपको लगता है कि कोई जानकारी गलत है तो आप एडिट के ऊपर क्लिक करके अभी भी एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पर कंफर्म के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पर ओके कर देते हैं। अभी यहाँ पर दोस्तों आप लोग देखेंगे कि जो आपका फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। आप यहाँ पर प्रिंट डाउनलोड के ऊपर क्लिक करें और अपने फॉर्म का जो प्रिंट है वो ले ले। अगर अभी आपके पास प्रिंटर मौजूद नहीं है तो आप यहाँ पर इसको पीडीएफ के रूप में सेव कर ले और बाद में आप लोग इसको प्रिंट करा लीजिएगा। तो गाइज ये था आपका Rajasthan REET 2022 online form 2022 का पूरा प्रोसेस। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और अगर आपका कोई सवाल डाउट रह गया तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद।